तो welcome to back my channel. हमारे चैनल में दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो हम बनाने जा रहे हैं Mathari. ये Mathari बनाना बहुत इजी है और खाने में बहुत टेस्टी है। तो इसको किसी भी टाइम आप चाय पर खा सकते हैं और इसको स्टोर भी कर सकते हैं। आप अच्छे से ठंडा कर कर डिब्बे में बंद कर कर ढक्कन अच्छे से लगा कर महीनों तक इसको स्टोर भी कर सकते हैं और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। आप एक बार खाएंगे आपको बहुत मज़ा आएगा। तो चलिए इसके लिए एक कटोरी मैदा ली हूँ और बड़ा सा कटोरी था दोस्तों, उससे एक कटोरी हमने मैदा लिया है और आधा चम्मच एक काली मिर्च है, तो इसको अच्छे से कूट लीजिएगा दरदरापन। और ये जीरा है आधा चम्मच और ये है अजवाइन, अजवाइन आधा चम्मच है। इसको हाथों से क्रश कर लीजिएगा, इससे इसकी अच्छी खुशबू आती है। तो चलिए नमक ऐड कर लेते हैं। नमक Mathari में कम ही यूज कीजिएगा। ये है रिफाइंड तेल, आप घी भी यूज कर सकते हैं। तो हमने करीब आठ चम्मच रिफाइंड तेल यूज किया है। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो एक दो चम्मच और यूज कर लीजिएगा। हम आपके आपको आगे दिखाती हूँ कि कैसा रहेगा तो कम है, कैसा नहीं रहेगा तो ज़्यादा है, ठीक है। तो पूरी वीडियो में बने रहिए। हम आपको दो तरीके से Mathari बनाना बता रहे हैं। तो खूब अच्छे से इसको हाथों से मसल लीजिए। जितना आपके अच्छे से मसला रहेगा आटा उतना अच्छा Mathari बनेगी। तो इस तरीके से आपका डो बनकर गिरता है, बिखर जाता है तो एक चम्मच तेल और डाल लीजिएगा। नहीं बिखरता है तो आपका आटा परफेक्ट है। तो नॉर्मल पानी है दोस्तों, इसको थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर आप आटा गूँथ लीजिए और आटा आपको एकदम टाइट बनाना है। तो खूब अच्छे से इसको मसल लीजिए, गूँथ लीजिए अच्छे से। जितने अच्छे से आप गूँथे रहेंगे आटा उतने ही अच्छा आपकी Mathari बने। बहुत ही टेस्टी बनता है दोस्तों। बस वीडियो को फॉलो कीजिएगा, आप एकदम खुश हो जाएंगे Mathari बनाकर कि हमने बनाया कि market से लाया। तो आप गूँथने के हिसाब से ही अनुमान लगा सकते हैं कि ये आटा हमने कितना हार्ड गूँथा है। तो मैं पास से दिखाती हूँ जो इसमें मसाले ऐड किए हैं, इसकी लुक कितनी अच्छी दिख रही है। तो चलिए इसको 10 मिनट तक रेस्ट पे रखते हैं।
अच्छे से इसको ढक दीजिएगा और रेस्ट पे रख देते हैं। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो रेस्ट दस मिनट हो चुका है, एक मिनट तक इसको गूँथ लीजिए। गूँथने के बाद इसको लंबा सा रोल बना लीजिए और छोटे-छोटे पार्टों में डिवाइड कर लीजिए। और दोस्तों, आपके पास जिस हिसाब से बेलने का चीज़ें हैं उसी हिसाब से आप छोटे-छोटे पार्टों में डिवाइड कीजिएगा। हमारे पास चकला है तो हम चकले पे यूज करेंगे, रोटी बनाएंगे। अगर आपके पास बड़ा कोई सुविधा है तो आप दो बार में ही बना सकते हैं। और इसको एकदम आपको पतला बेलना है, इतना पतला कि आप नीचे से अपना फिंगर रखें तो ऊपर से दिखे। तो बेलने के बाद इसको ग्लास से कट कर लीजिए। इसको गोल आकार में हम कट करेंगे। अगर आपके पास कोई और शेप है, कुकिंग कटर भी है, या इससे बड़ा Mathari बनाना, फ्लावर बनाना चाहते हैं तो इससे थोड़ा बड़े चीज़ों से कट कीजिएगा, ठीक है। तो गोल आकार में इसको हम काट लेंगे। हम आपको दिखाती हूँ कि कितना पतला रखना है। तो ये सब निकाल लीजिए, आगे हम आटे में लगाकर बना लेंगे। तो दोस्तों, आपको इतना पतला रख लेना है, जितना पतला बेल सकते हैं उतना पतला बेल लीजिएगा। और चाकू, चाकू की सहायता से इसको कट कर लेते हैं चार पार्टों में। तो इसी तरीके से आप कट कर लीजिएगा और एक पे एक ऐसे रखते हुए इसको हम बनाएंगे। हमने करीब नाइन लिया है, आप अपने हिसाब से एक दो कम बेसी भी कर सकते हैं। कम रहेगा दोस्तों तो अच्छा फ्लावर नहीं दिखेगा, इसलिए नाइन या टेन रखें। अब इसी तरीके से इसको एक एक निकाल लीजिए अच्छे से। तो कैसा आपको ये फ्लावर शेप लगा ज़रूर बताएं। एक और बना के दिखाती हूँ। उम्मीद है दोस्तों कि आपको ये फ्लावर अच्छा लगा हो और ये Mathari भी अच्छा लगा हो। एक बार बनाएंगे तभी आपको पता चलेगा कि ये Mathari खाने में कैसा है और देखने में कैसा है। तो इसी तरीके से सारा बना लीजिए। मैं आपको पूरा बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। तो हमारा जितना बनाना था दोस्तों हम बना लिए और चलिए अब इसको फ्राई करने चलते हैं। तो तेल अपने हिसाब से रखिएगा, जितना आपको जितना हैंडल कर सकते हैं, और अच्छे से फ्राई गर्म हो जाने पर ही इसमें Mathari ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखिएगा।
थोड़ा सा एक मिनट मीडियम रहने दीजिएगा, थोड़ा फ्राई हो जाएगा। फिर मीडियम और लो के बीच में कर लीजिएगा गैस को, गैस की फ्लेम को। तो इसको थोड़ा थोड़ा हिलाते उलटते पलटते आप फ्राई कर लीजिएगा। तो बहुत सारे Mathari की डिज़ाइन बनती है, तो हमारे लिए हाँ, तो हमें बहुत सारी Mathari की डिज़ाइन आती है। तो इसमें हमने दो Mathari की डिज़ाइन दी दिखाया है, क्योंकि ज़्यादा डिज़ाइन दिखाएंगे वीडियो तो वीडियो लंबा हो जाएगा। तो ये फ्राई हो चुका है, इसकी तेल अच्छे से निकाल लीजिएगा दोस्तों। इसके अंदर तेल बिल्कुल नहीं जाता है, एकदम अच्छे से निकल जाता है। आपको लगेगा कि तेल है, पर हम तुरंत दिखाएं दोस्तों, ए, ए, एक दो एक से बीस पच्चीस सेकेंड थोड़ा रेस्ट पे दिखाती तो इसमें का तेल नहीं दिखता। हम तुरंत कढ़ाई में से निकाल के दिखा रही हूँ ताकि नीचे तेल दिख रहा है, ठीक है। तो इसको तेल अच्छे से निकाल लीजिएगा। तो इसकी पूरी लुकिंग देख सकते हैं आप, बहुत ही खस्ता बना है। तो इसके लिए माफ़ी चाहूँगी दोस्तों, मैं इसको तोड़कर नहीं दिखा पाई, वीडियो कट गया, तो आगे मैं दिखाऊंगी। तो इसी तरीके से इसको भी बेल लीजिए एकदम पतला और चारों चारों हिस्से से कट कर लीजिए, क्योंकि हमें इसकी स्क्वायर से चाहिए। तो इस तरीके से चाकू से कट कर लीजिए। अब इसको बीच में से कट लीजिए, दोनों बराबर हो। थोड़ा सा इसको लंबा कर लीजिए और एक फोक लीजिए। अब उसके पीछे के हिस्से से थोड़ा दबा लीजिए ताकि एक डिज़ाइन सेफ हो जाए। अब बीच से इसको एक दूसरे से लाकर चिपका दीजिए। अब जितने सफाई से बनाना चाहते हैं, सफाई जितनी होगी उतनी ही अच्छी लगेगी बनाने में और देखने में भी। तो यहाँ थोड़ा सा पानी लगा लीजिए और एक दूसरे से लाकर चिपका दीजिए। तो ये हो गया रेडी। ये हमारे बच्चे को बहुत डिज़ाइन पसंद आया। तो इसको भी उसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं।
गैस की फ्लेम को मीडियम कीजिएगा। थोड़ा फ्राई हो जाने के बाद लो और मीडियम के बीच में रख लीजिएगा। उससे कलर भी अच्छा आएगा और आपकी Mathari एकदम क्रिस्पी बनेगी। बहुत ही खस्ता बनता है दोस्तों, मैं आपको इसको तोड़ कर दिखाऊंगी। तो मैं आपको पास से दिखाती हूँ, दूर से और पास में देखिएगा दोस्तों कितना अंतर है। तो ये हो गया रेडी। तो आप देख सकते हैं कितना एकदम खस्ता बना है, ये एकदम ही खस्ता है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा?